गर में बिटिया की शादी हो और वाहन में दुलहन के गहनों से भरा बैग छूट जाए सोची उस परिबार में क्या बीतेगी एक तरफ शादी का महौल और दूसरी ओर ये टेंशन की अब करें तो क्या करें लेकिन आपने सुना होगा की कर भला तो हो भला शायद यही अच्छाई सामने आई और मुसीबत के बादल पल में छट गए ये वाक्या हलदानी के मुखानी शेत्र का है जहां के एक टेंपो चालक कीरती बल्लब जोशी ने इमानदारी की मिसाल पेश की है जब दुलहन के परिजन आटो में दुलहन के जेबर भूल जाने को लेकर चिंतित थे और क्या करें क्या ना करें की उधेर बुन में थे इन सब के बीच दो घंटे के इस टेंशन भरे मौहल के बाद अचानक वही टेंपो चालक मानु भगबान का रूप धर सामने आ खड़ किर्ति बल्लक जोशी ने इमानदारी की मिसाल पेश करते हुए दुलहन के जेबर बाला बैग लोटा दिया ये देख मेमान रिष्टेदार सब वह वह कर उठे और खुशी के मारे बुझे चेहरे फिर से खिल उठे इमानदार टेंपो चालक जोशी ने कन्या का कन्यादान ह होने का हवाला देकर कोई इनाम लेने से इंकार कर दिया और दुलहन और दुले के परिजनों ने आज के दौर में इमानदारी की मिसाल बने चालक जोशी का माला पहना कर स्वागत अभिनंदन किया दुलहन पक्षिवे लोग गुजरास से आए हुए हैं तो जब सुभव होटल से बैंकट होल के और आ रहे थे तो वहाँ पर टेंपो लिया उन्होंने और उनका ज्वैलरी जिसमें पांस लाकी ज्वैलरी और पचास हिजार रुपे कैस थे वोशी में ही गल्तिवास छूड लेकर के चले गया और बात में पता चलता है तेंपो चालक शिवान किर्थि बंदब जोशी जो मूलूब से बागिशवर के रहने वाले हैं वर्तमान में किराय पर रहते हैं हरी नैक में आपने टेंपो घर जाकर खड़ा कर दिया और अगली सिप्ट में जब वो स्कूल के पट्चों को लेने गए तो उनको तब पता चला उन बच्चों के माधियम से कि इसमें कोई सामान चूटा है और तुरंट उस सामान को यहां विवहा मंडव पर आए और जब उनका सम्मान करना चाहा उनको इनाम देना चाहा तो उन्होंने बिल्कुल मना कर दिया उन्होंने का हम देवभू में उत्राखन के रहने वाले लोग हैं और यह मेरा करतब भी है मेरी जिम्मेदारी है बूलबस कोई सामान रहे गया तो इसमे उनका सामान आयाए खांटाओी जरे मान में थे गव्राव में और जहाए और नाःसी बिल्चापे लोगी पिंदय हो यह झाले उन्हुणतर प्लस्त्तरी ढारे झाले भी हाए यह फ नन्होंने पिछला हैं लोगले के बारे लोगजू अपलौदñतरी बिल्त्रावश